कैसे हो आप सब? आज काफ़ी टाइम के बाद बात करने वाले MT one twenty five के लॉन्च के बारे, क्योंकि अब इस बाइक का एक नया अपडेट आया है। इस बाइक को इंडिया में क्यों नहीं लॉन्च किया गया अब तक एंड क्या रीज़न था? 2020 में lockdown and B S six update के कारण MT one twenty five का लॉन्च डिले हुआ। 2021 से लेके 2022 मिड तक यामा ने अपनी सारी लाइनअप को अपडेट कर लिया एंड अब फाइनली लंबे समय के वेट के बाद MT one twenty five का लॉन्च अपडेट आ गया है। यामा इंडिया में काफ़ी न्यू बाइक्स को लॉन्च करने वाला है, जिनमें से आपको MT one twenty five का भी लॉन्च देखने को मिल जाएगा। To compare to M T fifteen M T one twenty five में आपको अच्छी माइलेज, परफॉर्मेंस एंड प्राइस भी इस बाइक का अफोर्डेबल मिलेगा, क्योंकि एम टी फिफ्टीन का प्राइस काफ़ी ज़्यादा है। एंड इस बाइक के कंपैरेटिव यामा जल्द इंडियन मार्केट में M T one twenty five substitute को लॉन्च करने वाली है, क्योंकि आप में से काफ़ी सब्सक्राइबर इस बाइक की लॉन्च की वेट कर रहे हैं। YAMAHA MT one twenty five में आपको क्या कुछ नए Features मिलेंगे, प्राइस कितना होगा एंड इस बाइक का लॉन्च आपको कब तक देखने को मिलेगा। लेटेस्ट बाइक के अपडेट के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट मिस ना हो। चलिए शुरू करते हैं video. Overall look M T one twenty five की सिमिलर होगी एम टी फिफ्टीन से। एम टी फिफ्टीन में आपको बिगर इंजन मिलता है एंड इस बाइक में आपको एडवांस Features भी मिलते हैं, but M T one twenty five में आपको स्मॉलर इंजन मिलेगा, बट इस बाइक में आपको Features भी काफ़ी बेसिक मिलेंगे as compare to M T fifteen के कंपैरिजन में। सबसे पहले बात करते हैं इसके डिज़ाइन पर। फ्रंट हेडलाइट का डिज़ाइन काफ़ी अग्रेसिव होगा, single project light M T fifteen जैसी होगी same, meter cluster fully digital होगा। सीट इस बाइक में आपको स्प्लिट सीट मिलेगी एंड इसमें आपको लेटेस्ट ग्राफिक्स भी मिल जाएंगे। हैंडल बार क्लिप ऑन होगा, जिससे इस बाइक में आपको ईजी हैंडलिंग भी मिल जाएगी। ओवरऑल वेट भी इस बाइक का काफ़ी कम होगा, जिससे इस बाइक में आपको ज़बरदस्त परफॉर्मेंस भी मिलेगी। एवरेज ये बाइक जनरेट कर देगा 60 किलोमीटर पर लीटर तक एंड इसमें आपको कोई भी हीटिंग इश्यूज नहीं फेस होंगे, क्योंकि इस बाइक में आपको इंजन कूलिंग टेक्नोलॉजी मिल जाएगी, liquid cool. Number of gears इसमें आपको 6 स्पीड गियर बॉक्स मिलेगा। सीट हाइट भी इस बाइक में आपको सेम एम टी फिफ्टीन जितनी मिलेगी। एम टी वन ट्वेंटी फाइव टक्कर देगा K T M Duke one twenty five को। सस्पेंशन फ्रंट में होगा टेलीस्कोपिक फोक, जो कि एम टी फिफ्टीन में आपको U S D front fork suspension मिलता है। एम टी वन ट्वेंटी फाइव में आपको रेयर सस्पेंशन मिलता है मोनोशॉक। फ्रंट एंड रेयर में हाइड्रोलिक डिस्क ब्रेक है, बट इस बाइक में आपको ए बी एस की ऑप्शन नहीं मिलेगी। हाँ, एम टी फिफ्टीन में आपको ए बी एस की ऑप्शन मिलती है। Front and rear wheel size 17 inches का होगा। एम टी वन ट्वेंटी फाइव के अगर हम इंजन एंड स्पेसिफिकेशन की बात करेंगे तो इंजन साइज इस बाइक में आपको मिलेगा 124.5 C C liquid cool H O S C engine and ये बाइक पावर जनरेट कर देगा 14.7 एच पी तक। टॉर्क भी इस बाइक में आपको अच्छी खासी मिलेगी 11.5 newton metre of torque. Fuel tank की कैपेसिटी 11 लीटर तक होगी एंड ओवरऑल वेट इस बाइक का होगा सिर्फ 142 के जी। एम टी वन ट्वेंटी फाइव में आपको एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ सॉलिड बिल्ड क्वालिटी भी मिल जाएगी यामाहा की तरफ से।
सो अब बात करते हैं MT125 के Features के बारे। तो इसमें आपको single LED projector headlight के साथ एलईडी डीआरएल्स भी मिलेंगे एंड इस बाइक में आपको कंबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम भी मिल जाएगा। एलॉय व्हील के साथ इसमें आपको स्लीक फ्यूल टैंक भी मिलेगा एंड इसमें आपको ट्यूबलेस टायर भी ऑफर करे जाएंगे। रेयर में इसमें आपको एलईडी टेल लाइट भी मिलेगी। MT125 में आपको ये फीचर नहीं मिलेंगे as compare to MT15 के कंपैरिजन में। इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी नहीं मिलेगी एंड इसमें आपको स्लिपर एंड सिस क्लच भी ऑफर नहीं किया जाएगा। यूएसडी फ्रंट फोक सस्पेंशन के साथ इसमें आपको एबीएस की ऑप्शन भी नहीं मिलेगी। प्राइस को अफोर्डेबल रखने के लिए MT125 में आपको नॉर्मल Features मिलेंगे। MT125 का प्राइस होगा अप्रॉक्सीमेट वन लाख थर्टी थाउजेंड से लेके one lakh thirty five thousand तक, जो कि MT15 से तीस हज़ार से लेके पैंतीस हज़ार पे इस बाइक का प्राइस कम रहेगा। इस बाइक का लॉन्च आपको कब तक देखने को मिलेगा? एक्सपेक्टेड है इस बाइक का लॉन्च आपको देखने को मिल जाएगा दिसंबर, नहीं तो यामाहा इस बाइक को जनवरी 2023 स्टार्टिंग में लॉन्च कर देगा ऑटो इंडिया एक्सपो में। वहाँ यामाहा और भी काफ़ी न्यू बाइक्स को रिवील करेगा, जिसके साथ आपको YAMAHA MT125 का भी लॉन्च देखने को मिल जाएगा। बाकी आपकी फर्स्ट चॉइस कौन सी होगी इन दोनों में से, KTM Duke 125 या फिर YAMAHA MT125? Comment section में ज़रूर बताएं कि आप इन दोनों में से कौन से बाइक को प्रेफर करोगे बाय करना। सो होप करता हूँ आज की वीडियो आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी होगी। ऐसी अपकमिंग बाइक्स के अपडेट के लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट मिस ना हो। एंड अगर आपके कोई भी क्वेश्चन है किसी भी बाइक के रिलेटेड, आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी डीएम कर सकते हो, आपको इंस्टेंट रिप्लाई मिलेगा। Till then take care of you and ride safe.